Hello viewers, तो आज हम फटाफट करने वाले हैं complete the table of N P O, chapter number second का एन पी ओ करेंगे हम। Page number one one three है, उसमें टेबल दिया, उस टेबल को हम क्या करने वाले हैं, कंप्लीट करने वाले हैं। So let's begin. First of all हमारे पास इनकम दिया है, एक्सपेंडिचर है और सरप्लस या फिर डेफिशिएट है। तो पहले हमें ये समझ लेना है कि सरप्लस कब होगा और डेफिशिएट कब होता है। तो जब कभी भी इनकम ज़्यादा होगा तब क्या होता है, सरप्लस होता है, और जब कभी भी एक्सपेंडिचर ज़्यादा होगा तब क्या होता है, डेफिशिएट होता है। ये दो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। इनकम ज़्यादा तो सरप्लस, एक्सपेंडिचर ज़्यादा तो deficit, income surplus, deficit expenditure. Okay, अब इनकम है हमारे पास टेन थाउजेंड, एक्सपेंडिचर नहीं पता है और डेफिशिएट कितना है फाइव थाउजेंड का। It means expenditure क्या रहा होगा, ज़्यादा रहा होगा इनकम से। कितना ज़्यादा रहा होगा, फाइव थाउजेंड। यहाँ पे कितना आ जाएगा, टेन और फाइव फिफ्टीन थाउजेंड। Then income है एट थाउजेंड, सरप्लस है फोर थाउजेंड। It means यहाँ पे जो एक्सपेंडिचर हो क्या रहा होगा, इनकम से कम रहा होगा। कितना कम रहा होगा, फोर थाउजेंड कम। तो एट थाउजेंड में से फोर थाउजेंड माइनस करेंगे तो फोर थाउजेंड। अंडरस्टूड, आ रही है बात समझ में। अब यहाँ पर एक्सपेंडिचर फिफ्टीन थाउजेंड है और सरप्लस कितना दिया हुआ है, एट थाउजेंड है। It means surplus है तो हम क्या करेंगे, फिफ्टीन में एट को ऐड कर देंगे तो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड का क्या रहा होगा, इनकम रहा होगा, तभी तो जाके एट थाउजेंड सरप्लस आएगा बेटा। ओके, then income है seven thousand five hundred and expenditure है नाइन थाउजेंड। तो यहाँ पर कितने का हमारे पास सरप्लस हुआ या डेफिशिएट हुआ, तो expenditure is higher than income, therefore here is deficit. तो पहला तो हमें ये पता चल गया कि डेफिशिएट है। कितने का डेफिशिएट है, तो नाइन थाउजेंड में से seven thousand five hundred minus करना है तो कितना आएगा, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का डेफिशिएट आ गया। अंडरस्टूड। अभी इनकम है fifteen thousand, expenditure eleven thousand three hundred का, तो सरप्लस है कि डेफिशिएट है, तो income is higher than expenditure, therefore it it is surplus. So surplus हम यहाँ पर लिखे तो कितने का सरप्लस आ जाएगा यहाँ पर हमारे पास, तो फिफ्टीन थाउजेंड में से eleven thousand three hundred minus कर देंगे तो आ जाएगा थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड का सरप्लस। इजी है ये, आपको एग्जाम में वन मार्क्स का एज अ ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है और कभी कभी ये पूरा फाइव मार्क्स का five question as a table में भी आपको आ जाएंगे। ओके, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को हमारे लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड वीडियो को शेयर जरूर करिए। Thank you.